हेलो फ्रेंड्स, आइम कॉमल छापकर, वेलकम टो आश्रवाद किचन, आज मैं बनाऊंगी साबुदाना की खिचडी, साबुदाना की खिचडी अक्सर हम लोग वरत में बनाया करते हैं, खिली-खिली साबुदाना की खिचडी बनाने के लिए मैं आज कुछ टिप्स और ट् साबुदाना, इसको हमें तीन से चार बार पानी से अच्छे से धोलेना है, और आप देख सकते हैं, ये जो साबुदाना है, वो इस तरह का होना चाहिए, इसमें पानी एड़ करते ही आप देख रहे हैं, ये पानी ट्रांस्परंट ही है, इसमें बहुत ज्यादा सफेदी बाहर नहीं आ रही है साबुदाना से, तो इस टाइप के साबुदाना यूज करेंगे, तो खिचडी बहुत अच्छी खिली-खिली बनेगी, तो इसको मैंने तीन से चार बार पानी से धोलिया है, अब मोस्ट इंपोर्टन फिंग यहां पे आती है, साबुदाना को भीगो तो यहां पे हमने एक कप पानी लेना है, और दूसरा दो टेबल स्पुन पानी एड़ करना है, इसमें आपको ज्यादा पानी एड़ नहीं करना है, हमने डेड़ कप साबुदाना लिया था, तो हमने यहां पे एक कप और दो टेबल स्पुन पानी एड़ किया है, आप मों 5-6 गंटे इनको भिगो के रखना है और उसके बाद हम इसकी खिचड़ी बनाएंगे तो आप देख सकते हैं पांच से 6 गंटे हो चुके हैं और साबूदाना के अंदर का सारा पानी सा इंप कर लिया और आप देख सकते हैं ये कितने बड़े हो गये हैं साइज में अच्छे खासे फूल गये हैं और आप देख सकते हैं कि अब कोई भी एक्स्ट्रा पानी नहीं बचा है जब ऐसे हाथों से उठाते हैं तो आप देख सकते हैं हाथ बिल्कुल ड्राइ है जरा भी पानी नहीं है और साबुदाना अच्छे से भीग चुका है इसे तोड़ कर देखेंगे तो ये एकदम सॉफ्ट हो चुका है अंदर से भी इस तरह से साबुदाना भीग जाना चाहिए और अगर आपके साबुदाना में पानी ज्यादा है तो आप इसको छन्नी में रख दीजिए गंटा अगर आप नहीं खाते तो आप ग्रीन चिली यूज़ कर सकते हैं यहां पर मैंने 1.5 टेबल स्पून शुगर एड़ की है वो भी ऑप्शनल है और 1.5 टेबल स्पून लेमन जूस एड़ किया है मैंने 1.5 टेबल स्पून ग्रीन चिली का पेस्ट एड़ कर रही हूं आप इ को वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज लाइक बटन को ज़रूर प्रेस करें अब एक कढ़ाई में हम 1.5 टेबल स्पून ओयल लेंगे उसमें हम 3 टेबल स्पून पीनट को एड़ कर देंगे और इन्हें हलका गुल्डन ब्राउन होने तक फ्राइ करके किसी डिश मे निकाल देंगे और अब इसी ओयल में हम एड़ करेंगे एक टेबल स्पून जीरा जीरा को चटकने देंगे उसके बाद एक टेबल स्पून सफेद तिल एड़ करेंगे उसके बाद 10 से 12 करी पत्ते एड़ करने हैं इन्हें थोड़ा सा हम कूप कर लेंगे और अब इसमें हम एक कप चॉप किया हुआ पटेटो एड़ कर रहे हैं आप पटेटो को बॉयल करके भी आड़ कर सकते हैं मैंने यहाँ पे कच्चा पटेटो एड़ किया है और इसमें पटेटो के हिस्से का हम नमक एड़ करेंगे क्योंकि साबू दाना के हिस्से का नमक ह हमने उसमें एड किया है अब इनको ढ़क करके हम सव्ट होने तक कुप कर लेंगे बीच में इसे दो से तीन मिक्स करते हुए 7-8 मिनिट के लिए कुक कर लेंगे जब तक कि ये हलके से ट्रांसपरंट हो जाए आप देख सकते हैं 7-8 मिनिट के बाद ये हलके हलके ट्रांसपरंट हो गए है और इसे हम खा कर देखेंगे तो ये अच्छे से कुक हो चुके है अब इसमें हमने जो फ्राइ करके पेनट रखा था वो एड़ करके मिक्स कर लेंगे थोड़े से हरे धनिय के पत्ते एड़ कर देंगे और इन्हें भी मिक्स कर लेंगे और अब इने हम गर्मा गर्म सर्व कर देंगे साबुदाना की खिचडी को गर्मा गर्म ही परो से और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक करें आप साबुदाना की खिचडी कैसे बनाते हैं वो मुझे कॉमेंट करके जरूर बताएए फाइनली इसे हम गार्निश करें के धरनियक के पत्ते पीनट से और एक करी पत्ता रख देंगे और फाइनली आप इसको फराडी चेवडा के साथ जरूर ट्राई करें ये बहुत ही अच्छा लगता है और थोड़ा सा क्रंची टेस्ट भी आता है तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है इससे तो फ्रेंड्स मेरी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक करें कॉमेंट करके मुझे बताए आपको रेसिपी कैसी लगी थैंक यू फॉर वाचिंग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रेस करें बाई बाई हेव नाइस डे